नमस्कार दोस्तों, आप सभी का इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम चर्चा कर रहे हैं बाएं gal ka fadkana, उसका क्या मतलब होता है। सामुद्रिक शास्त्र कहता है कि हमारे शरीर या चेहरा या जो भी मानव शरीर का अंग है उसके फड़कने का कुछ ना कुछ महत्व जरूर होता है। हमारे जीवन में होने वाली घटनाओं की ओर हमें संकेत करता है। अगर आपका कोई भी अंग फड़कता है तो मान लीजिए आपको थोड़ी बहुत अपने भविष्य में होने वाले घटनाओं या शुभ समाचार या अशुभ समाचार जो भी हैं उनके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी पहले ही मिल जाती है। अगर आपका ये शरीर का अंग फड़कता है तो आपको पता चल जाता है कि आने वाले समय में आपके कैसा रहेगा दिन, कैसा अच्छा रहेगा या बुरा रहेगा, ये आप जान पाएंगे। तो आज के वीडियो में हम जान रहे हैं कि बाएं gal ka fadkane का क्या मतलब होता है। तो पहले सबसे पहले तो एक छोटी सी विनती करती हूँ मैं आप सभी से कि आप अगर चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि बाएं गाल फड़कता है तो उसका क्या मतलब होता है। बाएं गाल फड़कने का मतलब होता है अच्छे जो भी कार्य कर रहे हैं उनमें बाधा। जिस व्यक्ति का बाएं गाल फड़कता है उसके अच्छे काम करने में बाधा आती है। अगर आपका बायां गाल फड़क रहा है तो इसका अर्थ है कि आप कोई अच्छा काम करोगे तो उसमें विघ्न आ जाएगा। बायां गाल फड़कना उत्तम कार्यों में रुकावटें का संकेत देता है। तो आपका जब बायां गाल फड़क रहा हो तो आप ज़रूर ध्यान रखें कि आप उस टाइम कोई अच्छा कार्य ना करें, कोई शुभ काम ना करना शुरू करें। अगर आप जैसे कोई इंटरव्यू के लिए जा रहे हो तो उस टाइम आप इंटरव्यू को एक बार रोक दें, थोड़े दो दिन या एक दिन बाद चले जाना, क्योंकि उस टाइम उस कार्य को रोक दिया जाएगा तो वो आपके लिए शुभ हो जाएगा, वरना उस टाइम आपके लिए उस कार्य में किसी न किसी रूप में विघ्न आ जाएगा। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। इससे पहले काफ़ी वीडियो शेयर किए गए हैं, बाएं गाल पर तिल होना, शरीर पर कहाँ कहाँ कैसे कैसे तिल होते हैं, उन सभी के वीडियो शेयर किए गए हैं। वो वीडियो भी आप देखिए। तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में।